जल आवर्धन योजना में आ रहे ही शिकायतों के निराक्रण के लिए मंगलवार को नपा सभागर में बैठक आयुशित के गई बैठक उस वक्त हंगामे में तब्दिल हो गई जब वाट दो पार्षद अरुणा उपाधिया ने उन्हें बैठक के सूशना नहीं दिये ज़ाने के साथ ही नगरपाली का अध्यक्ष पर पार्षदों के साथ भेडभाव कारूप लगाते हुए हंगामा शुरू कर दिया पार्षद और नपाध्यक्ष के बीच आमने सामने के सिते निर्मित हो गई गहमा गहमी बढ़ने पर नपाध्यक्ष छाय पार्षद के आरुपों को नजर अंदाश कर वहां से चली गई पार्षद उपाध्या ने बताए कि फिछले चार महा से साधारन सभा नहीं हो रही है नपा की विभागी बैठकों में भी चुनिंदा पार्षदों को बुलाया जा रहा है अध्यक्ष को भी कई बार शुकायते की लेकिन वे भी पक्षपात करती है उपाध्या ने कहा कि उ जल आवर्धन योजना को लेकर शुहर के विभेन वाडों से शुकायते मिल रही है जसके निराकरण के लिए मंगलवार को नपा में बैठकायवजुत की गई इसमें पार्षपती नपा इंजुनियर राजस्वी शाख अधिगारी के साथ फिल्ट में काम करने वाले मेन को स सुचना ही मिलने की बात उन्होंने कही है अब कैसे सुचना नहीं मिली ये ज्राच का विशय है किसी भी पाश्वत के साथ भेदभाव नहीं किया जा रहा है सूचना सायत उनको मिली नहीं होगी, हमारे यहां पर जल आवर्धन यौजना का काम चल रहा है क्या समस्याओं को समस्या है इन सब समस्याओं को देख्ते हुए सभी सभापति सभी जो हमारे नगरपालिका के इंजिनियर हैं राजस्व साखा के अधिकारी हैं सभी लोगों को आमंत्रित क्या गया था और हमारे जो फिल्ड में काम करने कि उनको सुचना नहीं मिली हैं कामों से सिल्षले में कोई विशय नहीं था यह जल आवर वाड में केवल एक गली है इसलाम फुराकी जहां पर पाने की समस्या है और वो विशय में है जानकारी में है वो बता रखा है उन लोगों को बट और भी जगे है जो जैसे पर्टिकु बड़ी समस्या थी तो उसको भी टेकल करना था तो सभी पार्सदों को आमंत्रित कर लिया था कि सभी लोग आकर अपनी समस्या जो भी है वो बता दे इस पेसिफिक ऐसा कुछ नहीं है लेकिन अब वो चूकि विस्तारी हमारी योजना थी और उसमें पार्सद्जी को सूच इसे कि अब कर गो लुक्तव ग जिया लंगे है मेरे और इस dif घृतवायों को भी जनता को लाकर कर आंदुलन करूंगी कि क्योंकि काम परिशत को शाले कर चले और वो किसी को भी शाल्त में चल रहे हैं मेरे साथ अंधिनत टो मैंग वे जा रहे हैं और एक एसी की महिला हुए और घर पर आज आकर कहीं लोगों कि मैडम हम पाने से बहुत परेशान हैं आमर्यया, GMT के कनेक्शन होना चाहिए। मैं यहां पर हुसी को लेकर शुचना करने आई थी कि मैं अद्रक्षा से मिलती हूँ लेकिन अद्रक्षा मेडम ने खरगोन से अबराय पठान की एरिपोर्ट